कि वहुंत हैं स्मीं सब्सक्राइब के लिचा करें रहां रिएद के लिए था फिर हमने कुलम्स लो किया हुआ था कुलम्स लो पर बेस्ट कोईशिंस किये हुए थे सुपर पोजिशन पर पड़ा था अब हमारे पास इलेक्ट्री फील्ड है है कि मैंने आपको जो बोला स्टाटिंग में कैफ्सूल की बात की यहां के वियुक्त यहां में दूसरा पॉजिटेफ जैसे आपने देखा होगा अपने मैंगेट के आथे तो यह देखते के पास दुसरे मैंगेट को लेकर शेता है तो बच्छों जैसे लगाता है उसी तरीके से जब हम चार्जेस को पास लेके आते हैं तो वह एक दूसरे पर अट्रेक्टिव या रिपल्सिव फोर्स लगाते हैं अब यह धियान दीजी जब इसकी बात और इसकी बात करो तो यह इसे बिना टच किये फोर्स लगा रहा है तो यह कहने का मतलब है विना टच किये हुए फोर्स लगाहरा है जब हम इस इसको पास ले और तभी असा हो रहा है तो होता क्या है सेम चार्जेस में होता है कि बिना एक दूसरे को टच किये हुए वो फोर्स लगा रहे होते हैं Türkiye हैं इसके ऑसपास क्यूंट को लेकर आरहा हे मानदो एक तो यह एक दूसरे पर कोई भी फोर्स एक्जर्ट नहीं गरेंगे लेकिन अगर जब मैं उस चार्ज को पास लेके आते रहूं एक सर्टेन डिस्टेंस पर लेके आता हूं तो यह वाला चार्ज इस चार्ज पर फोर्स लगाना सुरू करतेगा तो जैसे आप समझते हैं कि एक चार्ज के पास जब दूसरा चार्ज लेके आते हैं तो एक चार्ज दूसरे चार्ज पर फोर्स लगाता है एक चार्ज दूसरे चार्ज पर क्या लगाएगा फोर्स लगाएगा तो हम कहते हैं कि एरिया अरॉंड इस चार्ज वेर अनेदर चार्ज मान लीजिए को यह जा रहा है यह मांदीजी क्यू है इसके पास में किसी चार्ज क्यू नोट को लेकर आ रहा हूं वह पहले बहुत दूर है तो कुछ फील नहीं होगा जैसे ही वह सब कल जो बनाया हुआ है यहाँ से देटर आएगा तो इस पे लगेगा तो इस चार्ज के चार्ज वह एडिया जहां पहे यह चार्ज दूसरे चार्ज पर फोर्ज एड़ेगा उसको हम लोग बोलते हैं क्या electric field the area around the charge where the other charge yes from test charge test charge experiences is test charge experiences force of attraction or the person is called electric field क्या किलाएगा इलेक्ट्री फील्ड जैसे अर्थ का अपना ग्रेविडेशनल फील्ड होता है जैसे आप किसी भी चीज को फैंक है तो यह बापिस की दे लिए लेकिन एक सब्सक्राइब करने वाना नहीं तो वह एक सब्सक्राइब तो वैसे ही चार्ज की किसमें एक सब्सक्राइब और यहां इसको अट्रेट कर लेगा यहां फिर रिपल कर देगा डेफिनेशन वह लोग क्या देते हैं यहां पर देखिए अब देखो यह सिंगल चार्ज भी हो सकता है यह इस तरीकी से महान के चलो कि आपके एरिया में कोई गुंडा रहता है तो उस गुंडे के आसपास का एरिया उसमें अगर कोई छोड़ा गुंडा अगर एंटर करता है तो वह उसको डर लगेगा फोर्स लगेगा तो वह एर गराया तो हम कहते हैं अब यह सिंगल भी हो सकता है सिंगल भूंडा भी हो सकता है चार फाश गुंडा गुप भी ओसको डराएं तो हमने कहा अधा एरिया अरूंड अट चार्ज और ग्रूप ओव चार्ज यह वेर पेर टफोर्स ओव force of attraction or repulsion is experience experience is called electric field the area around the charge or group of charges where the force of attraction or repulsion is experienced is called electric field which are the group of charges in which the area of force of attraction or repulsion experience is experienced field here electric field to get a definition of charge is spare by the square in this area if someone else charge charge experience this electric field here is a way to keep it q1 q2 q3 is the same condition if it has a charge to note इक फुरिए को अब आगे साथ अब टपिक हैसे इलेक्रिक फीड इन टैनसीटी कि फीछ निंटर हुआ निसा सबसे पहरदे तो शाय बहुत आप इन टेंसीटी को कैसे डिफाल करते हैं इस चीइन का ही जाते हي पर चाहिए खार इनेसिटी का मतलब हो गया कि आपके पास यह हाथ Сे सबसेurgian, थाइच से समय रसे कहने जो इन रैंगा तो वह रसे जाता है इंटेंसिटी का मतलब हो गया कि किसी यूनिट सीजस में से निखल लाने जो आप orchard ne वह लो इति बोट अपड़ोगर निखल फढ़ने रहे ह्म पर उसके फोटनलर तो डोनों जैने लुडर जयाक लिए और अब इसी तरह केसे अगर हम turnover करने की बात करेंगा वागर हम चार्जे इसको कि रिखाइन करने की बात करतें तो अगर मान लो दो चार्ज है एक चार्ज और रभी के बाते हैं तो आगर एक चंब क्यों है । तो क्यों के पास अगर आप किसी को लेकर आओगे तो उस पर फोर्स कम लगेगा वाला फोर्स क्या लगाएगा ज्यादा लगाएगा तो बेसिकली इलेक्टरी फिल्ड इंडेंसिटी क्या है देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में पड़ाया था मैंने बुला था कि हम लोग क्या होगा इनके बीच में लगने वाला फोर्स होगा और क्यू नॉट यह जो चार्ज आ रहा है टेस्ट चार्ज इसका मेंगनिटूड देखो कभी फिजिक्स में देफिनेशन की बात होती है मतलब होता है इसे आप को बोल लिया कि इलेक्ट्रीक ृद की डफीनेशन क्या होगी अप इलेक्रीक फिल्ड को डिवाइन करिए तो डिफाइन करने का मतलब क्या है बैक्तों बड़ समझ लो आप सारी डेटीनियसे क को देदेगे को मतलब किसी को किसी के टमस पे करते हैं जैसे मानलो अगर हमारे पास मुवाइल नियम कहीं साथी में चले गहें और किसी नहांटो कि सब्सक्राइब किसी के पर उसने मेरे भाई को किना बोला मुझे या किसी और दिफाइन करने के लिए वह तो हम कहते हैं में झिलकन की तरह लगता है यह उसने को सदी की यह सदिखता है। तो हम सब्सक्रboutा किसी कर ट एकम करद्र और को सबने करो सब्सक्रक्राइब्स के लिए डियनकी सब sıoltा सब्सक्राइब करोंगा हो सकता है मैं मैं मोसी कारणा ड़ी मिए हस्कोग है उसको नौन प्रस्टाइट के त्रस अब किसी में बात कर टेंड़ données को जो नियु तप हमारे लिए रहेगा तो हमारे तो जैसे मेरी मौसी की लड़की जैसे मानलो ऐसे गाउं में रहती है तो दिखने पर सुन्दर है लेकिन वह चाहा रहे हैं कि थोड़ा सा दो जैसे मेरी मौसी लड़की अगर मेक अप कर ले तो वो क्या लगेगी जैसे इस टेस्ट चार्ज इस यूनिट देन दफोर्स इस इक्वल तो इलेक्टरिक फील्ट तो इने डिफाइन कर देया एलेक्टरिक फील्ट को मैं कह रहा हूं भाई एलेक्टरिक फील्ट कुछ नहीं होता है एलेक्टरिक फील्ट इस सेंप्ली फॉर्स कौन सा फूर्स दफोर्स एक्सपीरियंच बाइट चार्ज इसकॉल्ट इसकॉल्ट लिए एलेक्टरिक फील्ट देखिए जो यूनित टेश्च चार्ज जैसे इलेक्टरिक फील्ट हो सकता था वह एनर्जी हो सकता था वह मुमेंटम हो सकता था तो मुझे बता क्या हो तो यह फॉर्मूले से मुझे उसने बुला डिपाइन कर दिया मैंने का बही एलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स के बनाबर है कौन सा फोर्ड यूनिट टेस्ट चार्ज पर लगता है इसको इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या मतलब हुआ है कि मैं इसकी इंटेंसिटी देखना चाहरा है कितना बड़ा बुंड नहीं कि अब कर दिया कि यह तो यह अगर ज्यादा फोर्स लगा रहा है तो ज्यादा तो यहां पर क्या हो रहा है तो यहां पर कोई चार्ज किसी दूसरे उनिट चार्च पर अगर फोर्स ज्यादा लगा तो इंटेंसिटी इस इक वो फोर्स लगा रहा है इसकी आप लोग फुटो ले सकते हैं अब हमें कुछ कि इसकी यूनिट डिपाइन करनी है कि कैसी क्वेंटिटी है सबसे पहले तो देखो यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड कि इस वेक्टर मेंद प्रस्ट को फील्ड मैंने क्या बढ़ाता वेक्टर सम पढ़ाथा तॉपिक कि वेक्टर सम होता तो वैसे ही इलेक्ट्रीक फील्ड में इस पर बोई प्रेंस पर लगांगा कि मैं बोलनाओं कि अगर कोई एक चार्ज है क्यों टू क्यों टू क्यों तो आप देख रहें एक पल्डू आपने साफ सब लिगा एक पॉर्स के लिए न्यूटन फर चार्ज के लिए क्या होता है कुलं तो न्यूटन पर कुलं या फिर न्यूटन कुलं माइनस वन होता है कि सरी चीज़ें इसका पूछ देजाए डाइमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है तुम्हें विद्दर इभी डेफिनेशन लिखना से गहा है बच्चो क्या हो जागा इसका हमने बोला equal to f upon q होता है f क्या होता में क्यों क्यों होता आपका it m acceleration क्या होता है velocity upon time change rate of velocity is called acceleration आई आपके i current जो current है उसके लिए होता है time के लिए आपका t हो गया अब यहां पर मास के लिए capital M velocity का होता था L T minus 1 और A into T already है यह भी T नीचे आजागे तो T हो गया M L T minus 1 T 2 हो गया उपर जाएगा तब T minus 2 उपर जला गया और यहां पर A minus 1 हो गया M L T minus 3 A minus 1 तो यह आपकी electric field के लिए value हो गई यह आपका electric field का dimensional formula होगा तो अगर यू उचे vector quantity है फिर हमने इसकी unit देख ली और हमने इसका dimensional formula भी देख लिया है अब हम बाग करते हैं electric field due to a point charge कि एस पर बेस्ट आपके पुछ नुमेरिकल्स भी पूछे जा सकते हैं जैसे कि अगर मैं कोई question दे दूं जाले पहले हम देख लेते हैं electric field intensity due to a point charge मैं electric field intensity निकालना हूं किसकी में इसे point charge के लिए से let q be a point charge let q be a point charge मान लो यहां पर कोई q point charge है इससे r distance पे q note है तो बच्चों होगा गया जो q है वो q note पे force लाएगा q force लाएगा q naught पे ठीक है let q not be a test charge we are test charge at a distance small r from q उसकी जो distance है q से small r है तो क्या हो जाएगा force experienced by by q not due to q अब आपको मैंने बताया था भाई फिर यह जाते है तो capsule जाए थी वही दो शार्जर जो जाएगा नहीं फोर्स लेगे गा इत्ना फोर्स लेगा एफ इकवल टू एपको पॉर पाई एपसाइल नोट q q not upon r2 और यह फर्मूला आपका intensity क्या होगा था एलेक्ट्रिक फील्ट इंटेंसिटी इस इकवल टू एपको पॉर पाई एपसाइल नोट q upon r2 तो आपका फॉर्मूला निकल गया आगया इस इकवल टू एपको पॉर्मूला एपसाइल नोट q upon r2 अगर यहां भी देखू इसको मीडिया अगर चेंज कर दूए अपसाइल नाम जएगा अगर मार के विच का चयंज जाएगा तो इस्को लिखे सकते इसका इशका पॉर्मूद लेशंज इसका पी श dar वेक्सैपे यrí कि इसको वेक्टर पॉर्म में अगर मुझे लिगना है तो बैक्टर लिगने के लिए भी मैंने आपको पड़ा रख्ञा पहले ही तो यह आपकी वेक्टर सकती है इसी को अगर आप और लिखना चाहते हैं तो क्या होगा आर एकटर इसिपल तो आप आरे टो आर्टेब कि आर्टेब क्या होगा आरे स्पुर बैप रचाय यहां पर ईवेक्टर इसपल टू बनफोड पार एंप साली मत अर्ड़ इसको भी ट्यूंट इसको प्रपर में लिखना चाहें तो आप यह थे उसको पर में लिख सकते हैं और इस तरीके से है अब देखो हमने एक पीड को देखा अगर दूसरा चार जार रहा है तो वह उनिट चार्ज पर लगने वाला फोर्स को इंटेंसिटी बोला था और बीदेटिशन सब्सक्राइब लिगना सिखाँगा भी बाद में फिर उसके बाद आपने देखा कि अगर पॉइंट चार्ज है तो क्यों इदर क्यों नोट की बीच में फोर्स लगेगा कूलांग सबसे तो क्या फामुला ओद आपन पूर पैफ साल नॉट क्यों क्यों क्य इंटैंसिडी का फामुला था इक्वर फ़न क्यों नॉट उसको लगाया तो वैल्यू इकल गई अगी यह फिसको बैक्टर फोर्स लगेगा क्यों क्यू और क्यों के लोगें कि मैंने को पहले यह जोड़ दिरफिन किया था मैंने कहा कि बही जो इलेक्ट्रिविल्ट आपक फॉलो करेंगा तो नियुक्त सब्सक्राइब करेंगे तो इस इक पर पॉजिशन प्रिंसपल मगेरा देख लेंगे इस टॉपिक पर बेस्ट क्या हो सकता है मिला अगर मैं कहता हूं कि सब्सक्राइब कोई वाटर ड्रॉप है जिसका मास 10 देज्ट टू दी पावर 3 गेजी है ठीक है और इसका जो चार्ज है 1.6 इंट देज्ट टू दी पावर माइनस 19 कुलम है मास देदिया मैंने इसको चार्ज देदिया तो मैं कराऊंगी फाइंड इलेक्ट्रिक फील्ड टू तू जस्ट सपोर्ट जस्ट सपोर्ट इस फ्रॉट इस फ्रॉट अब इसको समझने के लिए मैं कुशन तो दो मिनट में करा दूंगों को बड़ी बात है मैं कुछ चीज आ जिए आँए अब यहां ढानों से जी तकि सब्सक्राइब अब इस तरह कि सब्सक्राइब ऐए अगर अद्सौ घ्रॉऌन है कुर इसी में मैंनेbagai दी गाओ तो यह नोल आविक भाटन के लिए हम संच है अगर मैं यहां बेगत इसका मास इसको नीचे किराने की कोशिस करेगा तो अब यहां पर ध्यान दीजिए अब यहां पर दो पॉसिबिलिटीज है थोड़ा सा समझते हैं कि इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर मैं आपको एक कॉंसेट दे रहा हूं इसको ज़्यादा लेना देना नहीं है कि मैं सारी जीचे बता रहा हूं इसको नहीं पहले समझ देते हैं अगर मैं इसके बीच में कोई चार्ज रखता हूं और वह चार्ज है पॉजटेव तो क्या होगा पॉजटेव निगेटिव की तरफ एट्रेक्ट होगा तो नीचे बिरेगा तो एमजी भी नीचे बिरारा है यह नीचे को गिरने की बोशिष कर रहा होगा और दूसरा कंड तो आपका इस तरीक़ से इलेक्रिक फीड यहां भी यहां भी लग तो अगर पॉझेटिव यहां पे देख लो अगर आपसे बोला जाए कि वर्टीकली डाउनवर्ड फील्ड लग रहा है और उस इलेक्रिक फील्ड को रोक रखा हुआ है तो दिमांग लगाना ज़रा हैं जी यहां पर नहीं गिर रहा है इसका मतलब गयत पार्टिकल होगा जिससे निएजेटिव को डो पॉजिटिव पोजिटीव पॉजिट्व डगता है तो इसका मतलब यहां पर निएज चार्ज रखा होगा आपसे कभी कभी ऐसे कोश्चन में मैंगनिटीड भी बूस सकता है तो मेरा काम है कॉंसेट्ट देना कोश्चन तो आप बुग में उठाके नहीं भी कर लोगे तो यह निगेटिव अगर उल्टा हो जाए हमें एक्ट्री फील्ड को वर्टिकली अपवर्ड कर देता हू तो यहां पर आपका वर्टिकली अपवर्ड है तो प्लस वाला सपोर्ट होगा और यहां पर फिर से वही चीज़ बनाता हूं पर वर्टिकली अपवर्ड एलेक्रिक विडिक्वी डिरेक्शन प्लस तू-पर चार्ज है एमजी इसको नीचे को गिराने की कोसिस करेगा और अगर तो आपका पॉस्ट आपको आना चाहिए कि किस चार्ज को सब्सक्राइब या फिर अपसे बोलते की निगेटिव चार्ज को सब्वोड कर रहा तो इलेक्ट्रिक फिल्ड कितार रहा अपवर्ड होगा डाउनवर्ड होगा क्योंकि 11 marks के questions भी important है 11 marks के पहले से तो होते ही थे परोना के टाइम पर ज्यादा important हो गये हैं हो सकता आने वारे टाइम आपके 11 marks के questions का नंबर ज्यादा बढ़ा दिया जाए तो यह सारी चीज़ें तो अभी फिलाल जो हमारा question था उसको समझ लेते हैं इसका इसको समझ लेते हैं इसको समझ लेते हैं जैसे कोई ड्रॉब हैं इसका solution क्या दिया तुम्हें मांस दिया है 10 10 दिए पावर माइनस 3 चार्ट दिया है 1.6 दो 10 दिए माइनस 19 कुलांड तो देखो एक वापन क्यू यह क्यों नोट यह क्यों एक ही बात है अब क्यू ने लेंगा एक इक वेल्टु क्यू भी हो गया आपके पास एक इक विपल टु एंजी यह जैसे कोई वाटर ड्रॉब है वाटर ड्रॉब है उस पर क्या होगा वह उब्यस्सी बात है उस पर एंजी नीचे की त्रब को गिरना चाहेगी तो उसमें अब इलेक्ट्रिक फील्ड उसको रोक के रखेगा वह कह रहा है कि जस्ट सब्वोट करना एलेक्ट्रिक विल्ड कॉंसा पोस लगारेगा एफ सब्सक्राइब उसमें क्या होंगी क्या हो गया तो यहां पर आपको निकालना गया है एलेक्ट्रिक विल्ड एंजी अपॉन क्यों एंधा टैंट इस तुदी पावर थी जी नाइन पॉंट एट अपॉन दो नाइन पॉंट से पोंट से पॉंट कैंचल आउट हो गया निए अफॉन इंट आ पन इस्टीन इस स्टीन देश्ट आइस टूओ निटीन हो जाए गा 16 696 वाइंट लगिया फूंट्वेंटी होगा 16 में जा 16 और फिर एक गया 4 16 फोर्जा अच्छा फॉर्टे हो गया तो अग्या जाएगा इंटो 10 इस तुदी पावर 16 इसकी युनिट अभी पढ़ाई थी मैंने न्यूटन पर कुलंग तो यह जाएगा आपका इस तरीके का कुश्चन है कि अगर वाटर ड्रॉप नीचे गड़ी है उसको सपोर्ट कर रहा तो अब्यस्टी बात है एम जी नीचे को लगेगा तो जो एलेक्ट्रोस्टाइलिक फोर्स उसके अपोजिट डिरेक्शन तबने एलेक्ट्रिक फील्ट देगा इलेक्ट्रिक वि उसके हैं